हेलो फ्रेंड, जय बद्र विशाल। फ्रेंड्स, आइए आज बनाते हैं साबूदाने की खिचड़ी। बहुत ही टेस्टी आज मैं साबूदाने की खिचड़ी आप लोगों को बताने वाली हूँ। बिल्कुल एकदम अलग तरीके से ये आप लोग को बनाना बताऊँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने साबूदाना ले लिया है और सबसे पहले इसको हमें धुलना होता है। तो बस इसको हम एक से दो पानी कम से कम इसको हमें ऐसे धुल लेना है और इसको बाद, इसके बाद में इसका पानी हमें हटा देना है। और बस इसके बाद में हमें डेढ़ से दो घंटा इसको हमें भिगो देना है। और हाँ, पानी की मात्रा ना बिल्कुल इसके बराबर में ही होना चाहिए, जितना साबूदाना है ना बस उसी के लेवल में ही हमें पानी रखना है। उसके बाद में इसको डेढ़ से दो घंटे के लिए हमें भिगो कर रख देना होता है। अब उसके पहले की कुछ तैयारी करनी होती है ना, तो बस वो तैयारी हमें कर लेनी है। तो यहाँ पर मैंने गैस पे पैन चढ़ा दिया है और एक छोटी कटोरी मैंने मूँगफली लिया है। ध्यान रहे पैन में हमें ऑयल वगैरह नहीं डालना है, इसे हमें ऐसे ही भूनते जाना है। इसको एक क्रंची होने तक इसको हमें भूनना है। इसको हम बराबर ही चलाते रहेंगे ना, वरना फिर ये कहीं ना कहीं ये जल जाता है। तो बस इस वजह से इसको हम बराबर ही इसको चलाते हुए जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर मैं मूंगफली हमने आधा कटोरी और लिया है ना, तो वो मूंगफली अब की बार जो हमारे यहाँ आया था तो वो थोड़ा सा ख़राब सा बीच में बहुत ज़्यादा निकल रहे थे, तो इस वजह से पहले ही मैंने उसको छांट के निकाल लिया। तो उसके बाद में बस यहाँ पर मूंगफली हमारी भुन गई है, तो बस अब इसको हम अलग कर लेंगे। और उसके बाद में थोड़ा सा ठंडा हो जाए ना, तो बस हाथों से मसल लेंगे, या फिर आपके पास रुमाल है तो रुमाल से भी उसको अच्छे से उसको दबाते हुए इसको ऐसे ही रगड़ेंगे ना, तो आराम से इसका छिलका निकल जाता है। तो बस यहाँ पर मैंने इसको, इसका छिलका अलग कर दिया था। और देखिएगा, ध्यान रखिएगा ना, छिलका सहित होने पर इसमें फूंक मत मारिएगा, वरना पूरा स्लैब आपका गंदा हो जाएगा। तो एक दो छिलका दिखा था ना, तो बस इसलिए मैंने थोड़ा सा फूंक मारा था। उसके बाद में यहाँ पर मैंने लिया है मिक्सी जार और उसमें हमने एक बंच धनिया की पत्ती हम इसमें डालेंगे। और उसके बाद में अब इसमें हम डालेंगे तीन हरी मिर्ची मैंने लिया है, साथ ही अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है। और ये जो मूंगफली हमने भूनना था ना, तो बस इसको हमें उसमें डाल लेना है। और इसके बाद में इसके हमें एक पेस्ट तैयार कर लेना है। ध्यान रहे इसमें हमें पानी वगैरह नहीं डालना है, और अगर पानी की ज़रूरत पड़ती है ना तो बस एक से दो चम्मच ही इसमें डालिएगा। तो यहाँ पर हम ऐसे ही इसको हमने पीस लिया है और उसके बाद में फिर इसको हम एक बाउल में खाली कर लेंगे। तो यहाँ पर अब हमारी चटनी एकदम पिस गई है। आप चाहें तो इसमें नींबू भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नींबू इसमें बाद में डालती हूँ ना, इस वजह से मैंने नींबू इसमें नहीं डाला है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर फिर से हमें पैन चढ़ाना है। उसमें हमने दो चम्मच के करीब मैंने तेल डाला है, बड़े चम्मच मैंने तेल डाला है और उसके बाद में फिर मैंने मूंगफली, ये जो मैंने छांट के रख दिए थे ना तो बस वही मैंने डाल दिया है। मूंगफली थोड़ी ज़्यादा हमें लग रही थी, आधी कटोरी से कम मैंने यहाँ पर मूंगफली लिया है और इसको हमें बराबर चलाते हुए जाना है। मूंगफली ना जब भूनिए, अगर आप गैस का फ्लेम अगर आप मीडियम अगर आप रख रहे हैं ना तो फिर आपको बराबर चलाते हुए जाना है, वरना ये जलने का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। तो बस इस चीज़ को हम चलाते हुए बराबर जाएंगे और मूंगफली हमारी एकदम चटकने लगी है। तो बस यहाँ पर अभी एकदम समझ लीजिए एकदम क्रंची जब तक नहीं हो जाता ना तब तक इसको हमें चलाते हुए जाना है। तो यहाँ पर मूंगफली हमारी खूब अच्छे से एकदम फूट रही है। तो बस इसका मतलब होता है कि अब ये क्रंची की ओर एकदम बढ़ रहा है मूंगफली। तो बस अब यहाँ पर हमारी मूंगफली तैयार हो चुकी है, बराबर इसको हमें ऐसे ही चलाते हुए जाना है। और अब हमारी मूंगफली तैयार हो गई तो बस मैंने गैस बंद कर दिया है और इसको तब भी हम बराबर इसको चलाते हुए जाएंगे क्योंकि ये फिर जलने का खतरा रहता है, क्योंकि तेल गरम ज़्यादा होता है ना, तो बस इसलिए। अब उसके बाद में थोड़ा ठंडा हो गया था तो इसको मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और इसको ऑयल मैंने अलग कर दिया है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर दो छोटे आलू लिया है और इसको मैंने बारीक बारीक मुझे कट कर लेना है। फ्रेंड्स, आप कोई भी शेप कट करिएगा, लेकिन हाँ ध्यान रहे कि इसको बारीक कट करिएगा, बहुत ज़्यादा मोटा मत कट करिएगा। और इसकी जगह पर आप उबले आलू भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा ये साबूदाना भीग गया था, डेढ़ से दो घंटा हो चुका था। उसके बाद में दोबारा फिर मैं किचन में आई हूँ तब ये हुआ है। और उसके बाद में फिर यहाँ पर पानी पूरी तरीका तरीके से सोख कर लिया था साबूदाने का, इस वजह से पूरा खिला खिला सा था। वापस मैंने गैस में मैंने पैन चढ़ा दिया और मूंगफली जिसमें मैंने भूना था ना, तो बस उसमें तेल पड़ा हुआ था, उसी में मैंने एक छोटा चम्मच जीरा और करी पत्ता मैंने डाल दिया है। साथ ही इसमें जीरा जब चटकने लगा है तो उसके बाद में इसमें मैंने ये छोटे टुकड़े वाले कटे हुए आलू मैंने इसको डाल दिया है। तो अगर आप कच्चे आलू डाल रहे हैं ना तो इसको आप बराबर इसको चलाते हुए जाइएगा और एकदम जब तक कि गोल्डन ब्राउन जब तक नहीं हो जाता है ना तब तक इसको चलाते हुए जाइएगा, कि मतलब तब तक ये आलू पक चुका होता है। और अगर आप उबले आलू लेते हैं ना तो फिर ज़्यादा उसमें पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हाई फ्लेम पे थोड़ा सा करके और बस गुलाबी होने तक इसको हमें पकाना होता है। तो बस यहाँ पर हमारा आलू तो कच्चा है ना, तो इसको हम बराबर इसको ऐसे चलाते हुए जाएंगे और जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है ना तब तक इसको हमें ऐसे चलाते हुए जाना है। तो आलू हमारा पक गया था। उसके बाद में यहाँ पर मैंने करी पत्ता जब डाला था ना तो छींटे बड़े बहुत उड़े थे, तो बस उसी को मैं पोंछ रही हूँ। तो उसके बाद में बस अब यहाँ पर आलू भी हमारा पक गया है और इसको मैंने थोड़ा सा एक चम्मच से मैंने इसको दबा कर देख लिया था और ये गोल्डन ब्राउन भी हो चुका है। तो बस अब इसमें ना जाएगा एक चम्मच मैंने अदरक कद्दूकस करके डाला है, दो हरी मिर्ची मैंने बारीक कट करके डाला है और इसको थोड़ा सा हमें इसको मिक्स करेंगे और अदरक ना बहुत टेस्टी इसमें लगता है। और उसके बाद में मैंने एक टमाटर लिया था तो उसको छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने उसको कट कर लिया था। और इसके बाद में इसको टमाटर को जब तक उसका छिलका ना उतरने लगे ना तब तक इसको हमें इसे चलाते हुए जाना है। और हाँ, अगर टमाटर देसी हो ना तो फिर वो वाला टमाटर डालिएगा, बहुत टेस्टी ये बनेगा। साथ ही अब इसमें अब हम डालेंगे साबूदाना, तो साबूदाना भी हमने इसमें डाल दिया है। और उसके बाद में इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद में इसमें हमने चटनी डाल दिया है। अब इसके बाद में अब इसमें हमें अच्छे से मिक्स करना है और साबूदाने को हमें तब तक मिक्स करना है जब तक तो चटनी के साथ में खूब अच्छे से ये मिक्स ना हो जाए, मतलब पूरा एकदम ग्रीन ग्रीन सा हो जाए। उसके बाद में अब इसमें हम डालेंगे नमक अपने टेस्ट के अनुसार। साथ ही आधे छोटी चम्मच मैंने काली मिर्च पाउडर डाला है। आप चाहें तो कूटा हुआ काली मिर्च भी डाल सकते हैं। गैस मैंने बंद कर दिया है और उसके बाद में हम इसमें आधा नींबू इसके ऊपर निचोड़ कर मैंने इसमें डाल दिया है। और आप चाहें तो जब प्लेट में सर्व करते हैं ना तो उस समय भी आप नींबू डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर डालने से ये होता है ना कि बहुत अच्छे से ये मिक्स हो जाता है। तो बस अब हमारा ये साबूदाने की खिचड़ी तैयार हो चुकी है। तो अब इसके ऊपर हम मूंगफली डाल देंगे और धनिया की पत्ती डाल के इसको मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अब हमारी ये साबूदाने की खिचड़ी तैयार है। आपको ये recipe कैसी लगी तो लाइक और कमेंट से हमें ज़रूर बताइएगा। और हाँ, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Okay friends, thanks for watching.